दोस्तों, चौसर की Canterbury टेल्स में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है उसका जनरल प्रोलॉग। इस वीडियो में हम लोग चौसर की Canterbury टेल्स के जनरल प्रोलॉग को ढंग से डिस्कस करेंगे, जो सारे कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन ब्रीफली चौसर ने दे रखा है। हम लोग सारे कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ मैं आपको उनकी अपीयरेंस के बारे में बताऊंगा जैसा कि चौसर ने बताया है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड।
Canterbury टेल्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसका जनरल प्रोलॉग, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसकी स्टार्टिंग की जो अट्ठारह लाइन्स है ना दोस्तों, वो पूरे इंग्लिश लिटरेचर में सबसे इंपॉर्टेंट अट्ठारह लाइन्स है। इसमें उन्होंने थॉमस बेकेट की बात की है, जो कैंटरबरी के फेमस सेंट थे, जिनसे मिलने के लिए ये सारे पिलग्रिम्स जा रहे हैं। तो इनका नाम हमको याद रखना है। अब हम लोग प्रोलॉग शुरू करते हैं। तो प्रोलॉग शुरू होता है अप्रैल के डिस्क्रिप्शन के साथ में। अप्रैल के जो शार्ट्स हैं वो अपने साथ में स्प्रिंग का सीज़न लेकर आते हैं, उनके साथ में स्प्रिंग के सीज़न की शुरुआत होती है। उस टाइम पर फूल खिलते हैं और बर्ड्स के ट्विटर करने की आवाज़ आती है, चहचहाने की आवाज़ आती है। और ये स्प्रिंग का सीज़न वो टाइम होता है जब लोग पिलग्रिमेज पर जाने की सोचते हैं, तीर्थ यात्रा पर जाने की तैयारी करते हैं। हमारे यहाँ पर भी ऐसा होता है कि एक मौसम डिसाइड होता है कि इस मौसम में हम लोग तीर्थ यात्रा करेंगे। तो इंग्लैंड के अलग अलग हिस्सों से ट्रैवलर्स इकट्ठा होते हैं कि चलो कैंटरबरी जाएंगे। किस काम के लिए जाएंगे? थॉमस बेकेट जो सेंट है वो उनको शहीद माना जाता है, blessed Saint Thomas A Becket के पास में। तो चौसर भी उन्हीं पिलग्रिम्स में से एक है जो उन सब के साथ में टैबर्ड इन में रुका हुआ है, जो साउथ वेक में है। तो उनके साथ में, चौसर के साथ में 29 और पिलग्रिम्स हैं जो आकर उस इन में इकट्ठे हो रहे हैं। 29 अलग अलग टाइप के कैरेक्टर्स हैं और सबकी अपनी अपनी अलग कहानी है। अब नैरेटर और उसके साथ के पिलग्रिम्स साथ में रात को ड्रिंक करते हैं और डिसाइड करते हैं कि कल सुबह हम लोग यात्रा शुरू करेंगे, रात में यात्रा शुरू करना ठीक नहीं है। इससे हमको अंदाज़ा लगता है कि ये एक ऐसी, इस चीज़ से हमको अंदाज़ा लगता है कि ये इन जो है वो एक ऐसी जगह थी जहाँ पर इन सबको आकर मिलना था, टैबर्ड इन। तो आपको जो भी नाम मैं लिखवा रहा हूँ, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ लिखवा रहा हूँ, वो आपको नोट करते हुए चलनी है। लेकिन शुरू करने से पहले नरेटर हमको सारे कैरेक्टर्स का एक एक करके ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता है या डिस्क्रिप्शन देता है। आपको ध्यान देना है कि सिर्फ डिस्क्रिप्शन नहीं दे रहा है, उन सब कैरेक्टर्स के बारे में नहीं बताएगा, बल्कि उनकी अपीयरेंस के बारे में बताएगा कि कैसा कैसा एक एक पिलग्रिम दिखता है, जिससे हमारे दिमाग में एक इमेज तैयार हो। तो सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है नाइट का कैरेक्टर। पहले जो वीडियो बनाई थी उसके अंदर भी नाइट के बारे में मैंने आपको बताया और नाइट टेल के बारे में भी आपको बताया, जो ये कहानी सुनाता नाइट। ये एक नोबल मैन है और ये बंदा अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी जगह पर घूम चुका है। जैसे कहाँ कहाँ पर घूम चुका है? Alexandria, Prussia, Russia, Lithuania, Granada, Morocco और टर्की। तो एक्सपीरियंस बहुत है। जो बंदा जितना ज़्यादा घूमता है उसके पास उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस आता है। बहुत सी लड़ाइयाँ भी लड़ी है और बहुतों में जीत भी प्राप्त की है।
जहाँ भी ये गया है रेस्पेक्ट मिली है, इवन खुद भी औरतों की रेस्पेक्ट करने में विश्वास रखता है। लेकिन इसने जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी है गॉड की ग्लोरी के लिए लड़ी है, खुद की ग्लोरी के लिए नहीं लड़ी है दोस्तों। तो कुल मिलाकर ये एक ऐसा आदमी है जिसके बारे में चौसर या नैरेटर जो भी है वो एक अच्छे तरीके से बताता है। धर्म की तरफ झुका हुआ आदमी है ये। वैसे चौसर जितने भी कैरेक्टर्स के बारे में हमको आगे प्रेजेंट करेंगे, कैरेक्टर के इंट्रोडक्शन जो बताएंगे हमको, सब सटायरिकल अंदाज में बताएंगे, सब में कोई ना कोई कमी होगी, लेकिन नाइट अकेला ऐसा बंदा है जिसकी यहाँ पर जेन्युइनली यहाँ पर नैरेटर तारीफ़ करते हैं। इतना ताकतवर आदमी होने के बावजूद नाइट एकदम बकरी जैसा मासूम आदमी है, कभी किसी से गलत तरीके से बात नहीं करता, हमेशा मॉडेस्ट कपड़े पहनता है, सादा कपड़े पहनता है, और कपड़ों में जो निशान लग रहे हैं उनको देखकर लगता है कि ये लंबी लंबी फेंकता नहीं है, वाकई में अंदाज़ा लगता है कि ये आदमी बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ चुका है, शोबाजी नहीं करता ये। नाइट के कैरेक्टर के बाद में हमको नैरेटर बताता है स्क्वायर के कैरेक्टर के बारे में। स्क्वायर जो है वो नाइट का बेटा है, जो अपने फादर की तरह इतना एक्सपीरियंस तो नहीं है, साथ ही साथ अच्छे बिहेवियर में भी अपने बाप से पीछे है। कह सकते हैं कि लर्निंग फेज में है लड़का, सीख रहा है। इस लड़के के करली करली बाल हैं और ठीक ठाक सी हाइट है, लेकिन एक्टिव बहुत है। अब थोड़ा बहुत तो ये भी घूमा है, अपने बाप जितना तो नहीं घूमा है, लेकिन थोड़ा बहुत तो घूमा है, जैसे फ्लैंडर्स और नॉर्दर्न फ्रांस की तरफ तो गया ही है। जितने सादा कपड़े इसका बाप पहनता है, उतने ही फुअड़ और भड़कीले टाइप के कपड़े ये पहनता है, जिससे हमें अंदाज़ा लगता है कि ये अंदर से भरा पड़ा है। इसके कपड़ों का डिस्क्रिप्शन देते हुए चौसर हमें बोलते हैं कि इसकी पोशाक पर फूल बने हुए हैं, ऐसा लगता है घास का मैदान सिलवा कर आया है अपने गाउन पर। चौड़ी चौड़ी स्लीव्स बनी हुई है इसकी गाउन में। गाना गाने का शौक है, बांसुरी बजाने का शौक है, फ्लूट बजाने का शौक है, शायद इस उम्मीद में कि कोई तो पट जाएगी। सोचो बाप को कैसी शर्म आती होगी ना कि ऐसी औलाद है। कुछ औलादें होती है जो हाथ से बाहर निकल जाती हैं। और भी स्किल्स आती हैं इस लड़के को, जैसे डांस कर लेता है, पेंटिंग कर लेता है, मतलब ड्राइंग कर लेता है, राइटिंग भी कर लेता है। इसकी ये क्वालिटी उस टाइम पर कोर्टली लवर्स की सिचुएशंस को दिखाती है कि उस टाइम पर कोर्टली लवर किस टाइप के होते थे। अब नाइट और उसके बेटे का डिस्क्रिप्शन देने के बाद में चौसर हमें बताते हैं कि नाइट का एक सर्वेंट भी है, योमैन, जो ग्रीन कलर की हुडी पहनता है, मतलब हुडी पहनता है और कोट पहनता है। योमैन हमेशा धनुष, अपने बो धनुष और तीरों की चिंता करता है। इसके बाल छोटे छोटे हैं और स्किन का कलर डार्क हो गया है। नाइट जहाँ भी जाता है इसको अपने साथ में लेकर जाता है। ये अपनी आर्म्स पर एक ब्राइट गार्ड पहनता है और तलवार के साथ एक डैगर यानी खंजर भी रखता है। योमैन सेंट क्रिस्टोफर का बैज भी पहनता है। ये छोटी छोटी डिटेल्स है जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो सर्वेंट के बारे में बताने के बाद में नरेटर हमें बताता है प्रायरस के बारे में, यानी एक नन के बारे में दोस्तों, जिस, जिसको इस कहानी में नन्स प्रीस्ट कहा गया है। ये लेडी रिलीजियस है और रिलीजियस हिम्स को अपनी नाक से गाती है। मतलब जितने भी गाने ये गाती है नाक से गाती है। थोड़ा बहुत फ्रेंच भी बोल लेती है, फ्रेंच आती है इसको, जो भी इंग्लिश एक्सेंट में बोलती है। देखो, अगर किसी इंसान को डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाने का तरीका नहीं आता तो इस औरत से सीखे। ये कभी भी खाते खाते कुछ चीज़ें हम चम्मच से गिरा देते हैं ना खाते खाते, लेकिन मजाल है इसके मुंह से कभी भी इसके ब्रेस्ट पर कुछ गिर जाए खाते खाते। अगर ये औरत सॉस में कुछ हाथ डालकर खाएगी ना, तो जो चीज़ डालेगी सॉस के अंदर वही चीज़ सॉस में जाएगी, इसकी उंगलियों पर बिल्कुल भी सॉस नहीं लगेगा। और खाने के बाद अपने लिप्स को इतने सलीके से साफ करेगी कि माइक्रोस्कोप से भी आप नहीं देख सकते कि कुछ लगा हुआ है क्या इसके लिप्स, लिप्स पर। कुल मिलाकर हर वक्त इस लेडी को अपने सलीके का ध्यान रखना पड़ता है। ये लेडी इतनी काइंड है कि छोटे चूहों को अगर पिंजरे में फंसा हुआ पाएगी ना, मतलब मर जाते हैं ना चूहे पिंजरे में फंसकर, तो इसका दिल दुखता है, ये रो देती है। और साथ ही साथ इसको छोटे-छोटे कुत्ते पालने का शौक़ है, कुत्ते के पिल्ले होते हैं ना, उनको पालने का शौक़ है, उनको ये रोस्टेड मीट खिलाती है, दूध ब्रेड खिलाती है। देखो यहाँ पर नैरेटर इस लेडी की तारीफ़ नहीं कर रहा है, आपको मैं बता दूँ, ये सटायर कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है। वैसे तो इस लेडी को जानवरों से बहुत प्यार है, लेकिन जानवरों का मांस खिलाती है दूसरे जानवर को, खूबसूरत होने का दिखावा करती है। और इसने गले में जो क्राइस्ट की एक फैंसी माला पहन रखी है ना, वो चीज़ ये दिखाती है कि भगवान से इसको प्यार नहीं है बल्कि फैशन से प्यार है, कि माला भी फैंसी कलर की पहन, फैंसी, फैंसी सी पहन रखी है क्राइस्ट की। ये अपने छोटे से रेड फेस को दुनिया को दिखाने के लिए मुंह पर विम्पल लपेटती है। फॉरहेड इसका बड़ा सा है इस लेडी का, और इस लेडी के साथ एक चैपलिन यानी पादरी और तीन प्रीस्ट ट्रैवल कर रहे हैं। तो आप कैरेक्टर्स गिनते जाओ। नेक्स्ट कैरेक्टर है एक हैंडसम मंक। मंक मतलब साधु। ये एक रिलीजियस मैन है, लेकिन ये अपनी मॉनेस्ट्री के बाहर बिजनेस करता है। यहाँ पर नैरेटर बोलता है ये जब ट्रैवल करता है तो इतना जोर से बेल्स को जंगल करता है कि पूरे गांव में आवाज़ चली जाती है कि ये ट्रैवल कर रहा है। ऐसे तो पुराने रिचुअल्स को फॉलो करता है, लेकिन नई चीज़ों के लिए पुरानी चीज़ों को भूल भी जाता है कभी-कभी। देखो दोस्तों, सारे कैरेक्टर्स का मजाक बना रहे हैं चौसर। मतलब एक मंक को किसी शिकारी की तरह प्रेजेंट कर रहे हैं कि कहने को तो ये लोग रिलीजन से जुड़े हुए हैं, लेकिन हैं एकदम पूरे शिकारी। इसलिए कहा जाता है कि सटायर्स की शुरुआत चौसर से ही हो गई थी, कि मॉनेस्ट्रीज में इतना करप्शन था उस टाइम पर चौसर ने सटायर्स कर करके इन पर अटैक किया। इन मंक्स को अपनी साधुगिरी छोड़कर शिकार पर चले जाना चाहिए। एक तरीके से इनकी बॉडी के साइज़ का मजाक बनाते हुए बोलते हैं कि इतना मोटा मंक देखा होगा आपने कहीं पर, जो देखने में एकदम मंक तो कम, शिकारी ज़्यादा लगता है। सादा कपड़े पहनने की बजाय अच्छे खासे फर वाले कपड़े पहनता है। घोड़ा चलाता है, सिर मुंडवा रखा है, लेकिन अपनी हुडी पर सोने का पिन लगाना ज़रूरी है। चेहरे पर एक तेज है, चमक है। उस टाइम पर ऐसे लोग मांग कर ही खाते थे, क्योंकि इन लोगों को दूसरा काम नहीं करना होता था, सिर्फ मांग कर खाते थे, परमिशन ही नहीं थी। पैसे वाले लोग इन गरीब मोटे मंक्स को सोना चांदी चढ़ाते थे उस टाइम पर। और इसलिए ये आदमी उस वक्त के नल्ले बेरोजगार कोठी बंगले वालों से तो प्यार करता है और गरीबों का तिरस्कार करता है। अब इस कैरेक्टर के बाद में एक और कैरेक्टर है जो कि एक व्यापारी है। कुछ लोगों की बियर्ड होती है ना दोस्तों, मतलब दाढ़ी के बाल होते हैं जो कांटे जैसे बाल होते हैं, इस व्यापारी के वैसे ही बाल हैं। इसकी अपीयरेंस का ऐसे डिस्क्रिप्शन देते हुए चालू करते हैं चौसर कि इसके जो दाढ़ी के बाल हैं बिल्कुल एकदम कांटे जैसे हैं। इसके कपड़ों का जो कलर है बहुत सारे रंग रंगे हुए हैं उसके अंदर। पैसे उधार लेने में इसका कोई जवाब नहीं है। ये अपने व्यापार में इतना अच्छा है कि कोई भी इसे देख के ही बता सकता है कि कहाँ तक ये कर्जे में डूबा हुआ होगा। हाँ, लेकिन ऐसे कपड़े, जूते, टोपी पहनकर दुनिया से छुपाने की पूरी कोशिश कर लेता है कि मैं कर्जे में हूँ। नरेटर बोलता है कि एक क्लर्क भी हमारे साथ में सफ़र कर रहा था। एक्चुअली ये क्लर्क नहीं, एक लड़का है जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। देखने में एकदम दुबला पतला सा स्टूडेंट है जिसको खाने को नहीं मिलता, कपड़े भी फटे पुराने पहन रखे हैं, लेकिन अंदाज़ा लग गया था कि ये लड़का अपने खाने पीने पहनने की चीज़ों पर खर्च करने के बजाय किताबों पर अपनी सारी कमाई खर्च करना पसंद करता है। मजाक तो उड़ाते हैं चौसर कि ये एक ऐसा फिलोसोफर है, क्योंकि मजाक उड़ाने से पीछे नहीं पीछे नहीं हटेंगे। बोलते हैं कि ये एक ऐसा फिलोसोफर है जिसे अभी तक फिलोसोफर स्टोन नहीं मिला, मतलब पारस पत्थर नहीं मिला। लेकिन फिर भी ये देखकर अच्छा लगता है कि ये एक ऐसा इंसान है इनके बीच में जिसे ज्ञान की ज़्यादा भूख है इन सब चीज़ों की बजाय। हमारी कंपनी में नेक्स्ट मेंबर है फ्रैंकलिन, जो एक सफ़ेद दाढ़ी वाला, मुस्कुराने वाला, हमेशा मुस्कुराने वाला लैंड ओनर है, जिसकी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है, वो है मज़ा मज़ा आनंद। खाना तो इतनी वैरायटी में खाता है ये आदमी कि पूछो मत। इसका पूरा खाना मौसम के हिसाब से बदलता रहता है। जैसा एक ग्रीक फिलोसोफर एपिक्यूरस ने कहा था कि हैप्पीनेस कम्स थ्रू प्लेजर, तो बस यही एक पूरी लाइन इसकी पूरी ज़िंदगी है कि मज़े लो क्या रखा है और ज़िंदगी में। इन सब के अलावा पांच गिल्डमैन भी हैं जो साथ में सफ़र कर रहे हैं। हैबरडेशर और कारपेंटर, एक वीवर है, एक डायर है, एक टेपेस्ट्री बनाने वाला है। तो इन पांचों ने चमकीले कपड़े पहन रखे हैं और इनके चमकते हुए बेल्ट्स और चाकू देखकर अंदाज़ा लगता है कि ये किस तरह के आदमी होंगे। इन सबने अपने साथ में एक कुक भी रखा है जो बना बना कर इन लोगों को खिलाता रहता है। कुक का नाम है रॉजर, जिसकी स्किल्स की तो तारीफ करनी पड़ेगी, लेकिन नैरेटर को उस रॉजर की पिंडली पर, मतलब पैर के नीचे की तरफ का हिस्सा होता है, उस पर एक फोड़ा बना हुआ है, मतलब एक घाव सा हो रखा है जिसको देखकर चिढ़ सी होती है। इन पांचों को एक साथ इसलिए रखा है यहाँ पर चौसर ने क्योंकि ये लोग अपनी स्टोरीज नहीं सुनाते, लेकिन सिर्फ साथ में चल रहे हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है एक फिजिशियन जो अपनी मेडिकल की पढ़ाई में एस्ट्रोनॉमी को जोड़ता है। एस्ट्रोनॉमी मतलब ज्योतिष शास्त्र जो होता है ना, और हर बीमारी का इलाज चार तरीकों से बताता है, गर्म, ठंडा, गीला, सूखा। अब सारी की सारी पुरानी एंशिएंट मेडिकल टेक्निक्स इसको कंठ पर रटी हुई है, लेकिन बाइबल जैसी इंपॉर्टेंट किताब के बारे में ये बहुत कम जानता है। खाने पीने में बहुत ध्यान देता है। इसके हिसाब से सोना बड़ी अच्छी दवाई है, इसको सोना बहुत पसंद है। नरेटर ने तो इसकी ना तारीफ़ की है ना ही मजाक बनाया। इसके पास में ज्ञान बहुत है, लेकिन ये एक बैलेंस्ड लाइफ जीता है। और यहाँ पर जिस सोने की बात की है ना, वो नींद वाला सोना नहीं दोस्तों, गोल्ड, गोल्ड वाला सोना। अब नैरेटर हमें मिलवाता है एक बहुत ही एंटरटेनिंग टाइप के कैरेक्टर से, जिसका नाम है वाइफ ऑफ बाथ। एक घमंडी गुस्सैल टाइप की औरत जो कान से थोड़ी सी बहरी है और उसके मोजे उसके चेहरे की तरह लाल है। जो लाल कलर होता है वो लस्ट का कलर होता है। इस औरत ने अपनी ज़िंदगी में पांच शादियां की है और ये तीन बार जेरूसलम भी जा चुकी है। जेरूसलम बहुत ही फेमस जगह है और रोम जैसी दूसरी रिलीजियस जगहों पर भी जा चुकी है। इसके दांतों में थोड़ा सा गैप है और इसके नितंब बहुत बड़े-बड़े हैं, तो आराम से ये घोड़ी पर बैठ जाती है कंफर्टेबली, बिना किसी प्रॉब्लम की। देखो, ये औरत अच्छी नॉलेज रखती है एज अ वाइफ। औरत को क्या चाहिए होता है, एक औरत के बारे में, एक वाइफ ख़ास तौर पर वाइफ के बारे में इसको काफ़ी अच्छी नॉलेज है। हालांकि खुद इतनी सुंदर और अट्रैक्टिव अब ये नहीं रही, लेकिन मैरिड लाइफ को लेकर अच्छी सलाह ज़रूर दे सकती है। दुनिया भर की नॉलेज का खजाना है ये औरत कुल मिलाकर। देखकर लगता है कि विडो है, क्योंकि उस टाइम पर एक विडो के पास ही इतना टाइम और पैसा हो सकता था घूमने के लिए जितना उसके पास में है। तो वाइफ ऑफ बाथ का कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं एक पार्सन की, जो हमारी टीम में शामिल है, यहाँ पर नरेटर बोलते हैं। ये भले ही एक गरीब आदमी है, लेकिन कर्मों और विचारों से बहुत अमीर है। टीचिंग्स देता है गॉड की बिना मिलावट की। आंधी तूफान बारिश हो जाए, लेकिन इसकी टीचिंग्स कभी रुक नहीं सकती, कोई नहीं रोक सकता इसकी टीचिंग्स को। अच्छे तो अच्छे, बुरे लोगों के लिए भी ये काइंड है। और इसकी ज़िंदगी का एक मकसद है काइंडनेस से लोगों को भगवान के करीब लाना, अपनी काइंडनेस से लोगों को भगवान के करीब लाना। कभी भी इस काम के लिए इसने कोई हल्ला, हो हल्ला नहीं किया, बड़ी शांति से अपना काम किया। इस पार्सन का एक भाई भी है प्लोमैन। इन सब के अलावा और भी कैरेक्टर्स हैं, जैसे रीव, मिलर, समनर और पार्टनर और मैंसिपल, और ख़ुद हमारा नैरेटर है ये चौसर। इनमें से ये जो कैरेक्टर है मिलर, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है दोस्तों। ये एक हट्टा कट्टा कारीगर है जो कि बैकवर्ड क्लास से आता है, जिसको रेसलिंग का बड़ा शौक़ है और इसकी नाक पर एक मस्सा है जो कि बालों से बना हुआ है। इसके नाक के छेद और मुंह बहुत बड़ा है साइज़ में, ऐसा बोलते हैं यहाँ पर चौसर। मिलर एक ऐसा आदमी है जो गंदी गंदी स्टोरी सुनाता है और इसको बैक पाइप बजाने का बहुत शौक है। बैक पाइप आपने, आपको पता होगा बैक पाइप क्या होता है। मिलर कुल मिलाकर एक भद्दे कैरेक्टर वाला गंवार किसान है जिसकी सराउंडिंग में स्टार्टिंग से ही इतनी अच्छी क्लास वाले लोग नहीं रहे हैं। इसके लिए नैरेटर एक प्रोवर्ब यूज़ करते हैं, थंब ऑफ गोल्ड। अब हम बात करें मैंसिपल की, तो ये एक बहुत ही चालाक बिजनेसमैन है। हालांकि इतना पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन जिन वकीलों के लिए ये काम करता है ना, उनको नचाता है अच्छे से। बात करते हैं रीव की, तो एक दुबला पतला पतली पतली टांगों वाला आदमी है। उसने शुरुआत तो की थी एक अमीर आदमी के लिए अकाउंट संभालने का काम, अकाउंट संभालने का काम करता था शुरू में, लेकिन अभी इस कंजूस ने जमा करते करते इतना ज़्यादा पैसा जमा कर लिया है कि अपने मालिक से भी ज़्यादा पैसे वाला हो गया। कहने को ये काम करता है लेकिन खुद भी एक मालिक बन गया है, अपने ही मालिक को लूट लूट कर। और इतना सफाई से ही अपने अकाउंट्स को मैनेज करता है कि कोई पढ़ा लिखा बेस्ट से बेस्ट अकाउंटेंट भी इसके काम को पकड़ नहीं सकता। अब बात करते हैं समनर, जो कि एक ठग है। तो सारे के सारे मतलब ऐसे ही कैरेक्टर बता रहे हैं यहाँ पर चौसर। समनर एक ठग है जिसको एक बीमारी है और उस बीमारी की वजह से इसका चेहरा जो है लाल हो गया है, फेस पर पिंपल्स निकला है और पपड़ी जम गई है, जिसकी वजह से इसकी दाढ़ी जो है वो झड़ चुकी है। कोई भी दवा इस बीमारी का इलाज नहीं कर सकती जो इसको हुई है। इसका कहना है कि जिस इंसान की आत्मा बटुए में होती है, ये समनर बोलता है कि जिस इंसान की आत्मा उसके बटुए में होती है उस पर दया नहीं दिखानी चाहिए। तो आदमी देखकर ठगता ही है, ऐसे आदमी को कभी नहीं ठगता जो ठगने लायक नहीं है, हमेशा गलत आदमी को ठगेगा। तो इस टैवर्न में मौजूद सारे लोगों का डिस्क्रिप्शन देने के बाद में यहाँ पर हमारा नरेटर जो है यानी चौसर, वो हमसे माफ़ी मांगते हैं पहले ही, कहानियाँ सुनाने से पहले ही, कि कोई भी भूल चूक हो तो माफ़ी अभी से, क्योंकि आगे कहानियाँ नरेटर एकदम सच्ची सुनाएगा कि कोई भी बात मैं अपनी तरफ से ऐड नहीं करूँगा, क्योंकि एक कहानी सुनाने वाले को सच्चा होना बहुत ज़रूरी है। तो जैसी कहानी होगी वैसी मैं कहानी सुनाऊंगा, एकदम सिंपल लैंग्वेज में, ताकि हर कोई पढ़ सके। ऐसा बोलकर नरेटर खुद को एक इनोसेंट दिखाने की कोशिश कर रहा है कि मैं एक इनोसेंट दर्शक हूँ आपकी तरह, जो आपको कहानियाँ वैसे ही सुनाऊंगा जैसी कहानियाँ हैं।
अब लास्ट में इस जनरल प्रोलॉग को ख़त्म करते करते यहाँ पर वो इस इन के होस्ट हैरी बैली के बारे में बताता है नरेटर कि इस इन का हमारा होस्ट जो था वो था हैरी बैली, जो बड़ा जॉली आदमी था। वो सबको खाना खिलाने के साथ साथ खुश भी रखता है, सबको एंटरटेन करता है, कहने का मतलब। और खाना खाने के बाद जब हम सब लोगों ने अपने बिल भरे तो वहाँ पर होस्ट हैरी बैली ने कहा, एक प्रपोजल रखा सबके सामने कि चलो रास्ते भर हम सब एक दूसरे को कहानियाँ सुनाते सुनाते चलते हैं। मतलब एक चलते हुए सुनाएंगे, एक वापस लौटते वक्त सुनाएंगे, दो दो कहानियाँ हर कैरेक्टर सुनाएगा। और जो भी सबसे अच्छी स्टोरी सुनाएगा ना, तो वापस लौटते वक्त मेरी तरफ से उसको पार्टी, मतलब सॉरी मेरी तरफ से नहीं, हम सब की तरफ से उसको पार्टी, मतलब हम सब मिलकर उसको पार्टी देंगे, दवा दारू सबका बंदोबस्त कर देंगे और सब मान जाते हैं। और अगले दिन मॉर्निंग में हैरी वैली किसी मुर्गे की तरह बांग देकर सबको जगा देता है और शुरू होती है हमारी Canterbury Tales. यहाँ पर दोस्तों इसका जनरल प्रोलॉग ख़त्म होता है, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आपको ये पूरा जनरल प्रोलॉग पता होना चाहिए।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी दोस्तों। पिछली बार भी मैंने एक वीडियो बनाई थी छोटी सी, लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट नॉलेज देने की कोशिश की है। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।